फॉन पे को प्रेसेंट्स इंडियाज सिटिजन स्कॉर्ड को पावद बाई एल आई सी इंडियन ओईल एन बजाज डॉमिनार त्रासदी अक्सर बिना चेतावनी के आती है जब तवाही का मंजर हो जब आपके शहर पर हमला हो रहा हो जब चारों तरफ लोग दे साहना हो तब आप क्या करेंगे ये एक ऐसा एक्सपेरिवंट है जिसे पहले कभे नहीं किया गया इसमें हैं स्पेशल फोर्सिस के छे ट्रेंड मिलिटरी प्रोफेशनल्स और बारा आम भार दिये नागरिक क्या इनके अंदर मिलिटरी ट्रेनिंग को पूरा करने का जज़बा है क्या आपदा आने पर प्रथम उत्तरदाई बनने की इनमिक शमता है इंडिया सिटिजन स्कौर्ड का मकसद है लोगों में हिम्मत और डेडिकेशन बढ़ाना हम इन लोगों को ट्रेन कर रहे हैं ताकि ये खत्रे से निपट सके इनमें इतना कॉन्फिदेंस होना चाहिए कि जब भी कोई एमर्जंसी आए तो ये तुरंत आक्शन लेकर दूसरों को बचाने क्या ये बन पाएंगे इंडियाज सिटिजन स्क्वाट कश्मीर के पहाड बहुत उंचे और दुर्गम है और अगले चैलेंज में इन ही पहाडों को फतह करना है हमें एक नई लोकेशन पर ले जाया गया जहां पर बड़े-बड़े पहाड और चटाने थी कारगिल वार के बारे में सुनाया ना तुमने पढ़ा होगा कि हमने वो लड़ाई कैसे जीती तो उन लड़ाईयों को जीतने की एक वजह थी और वो ये थी कि हमने दुश्मन को चौका दिया था हमने ऐसा रास्ता अपनाया जिसके बारे में उसने स सोचा भी नहीं था समझ गए उपर वो पहाड देख रहे हो जिनके उपर बर्फ जमी हुई है ऐसे ही पहाड़ों पर हुई थी कारगिल की लड़ाई उस तरह की चोटियों पर खड़ी चड़ाई चड़कर दुश्मन पर हमला किया था उस तरह की क्लाइमिंग करने के लिए तुम्हें कई सालों की ट्रेनिंग की जरूरत पड़ेगी पर मैं तुम्हें वो नहीं देने आया हूँ मैं तुम्हें देने आया हूँ एक इंट्रोडक्शन माउंटिनेरिंग कुछ स्किल्स जो हम उन्हें सिखा रहे थे उन्हें सिर्फ बेसिक ट्रेनिंग के मकसद से नहीं सिखा रहे थे बलकि इससे उनके माइंड को ट्रेन किया जा रहा था आम तोर पर जब भी लोग चटान देखते हैं तो सोचते हैं कि मैं इस पर क्यों चड़ूंगा या मैं इस पर क्यों चड़ूंगी मैं चाहता हूँ कि इंडिया सिटिजन स्कॉल जब भी चटान को देखे तो कहें कि मैं इस पर कैसे चड़ूंगा जब मैं रॉक क्लाइमिंग की साइट पर पहुंची तो मैं गिवप नहीं करना चाहती थी क्यूंकि मैं जल्दी हार नहीं मानती पर मैं समझ गई थी कि ये मेरे लिए बहुत मुश्किल होने वाला है जब मेरी बारी आई तो मैं बहुत डर गई थी मुझे रॉक क्लाइमिंग से उतना डर नहीं लग रहा था जितना मुझे ये सोच कर लग रहा था कि ये टास्क मुझसे हो ही नहीं पाएगा एक जगह पर मेरा हाथ बार बार फिसल रहा था मैं उपर ही नहीं आ बारी थी मैंने अपनी टीम से सौरी बोला कि मैं टास्क पूरा नहीं कर पाए पर उन्होंने मुझे सपोर्ट किया और कहा कि हमें तो लगा ही नहीं था कि तुम ये अटेम्ट भी करोगी लेकिन तुम लगी रही तुम टिकी रही और जब तुमें लगा कि तुम नहीं कर पाओगी त मैंने मांटन क्लाइंबिंग पहले कभी नहीं की यह मैं पहली बार कर रहा हूं और मुझे इसमें काफी मज़ा आया मैं हमेशा से यह करना चाहता था और आज मुझे मौका मिल ही क्या तो मैंने अच्छा परफॉंग करने की कोशिश थी रॉक्राफ्ट के बेशिक्स अब सबने सीख लिये हैं अब बारी है रीले रेस की तो तुम लोग तैयार हो येस सार ठीक है रिशब इधर आओ कणर सरीन सार ने पूछा था कि कौन कुछ केप्टन मना का थैट सारीन से मुझे तीम से मूझे टीम लेजर मनाया गया और तो अपोजी टीम ती उससे रिशब को तीम-ये सबनाय गया एक बार फिर से रूल्स बता देता हो रॉक रेस के रूल्स बहुत आसान है हर क्लाइमबर को उपर चड़ कर गॉंग वन और टू बजाना है हर टीम को चार मौके मिलेंगे जिनहें टाइम किया जाएगा टीम लीडर ये तै करेंगे कि उन्हें चार अलग-अलग क्लाइमबर को भीजना है या सिर्फ अपनी टीम के बेस्ट क्लाइमबर को तो क्या प्लाइन सोचा है सबसे बेरे मैंने वो स्ट्राटेजी बनाई थे कि भी जाएगा है कि Sunní बेज़ दुगा और Sunny को अबलग है нirotation में हमास हून आप स buddies sunshine एक बान sunni एक बान sunn violations खोकी साइब्स्राटेज से घंट तर मरे पास सबसे बस्ति हैं और या हिए कर पाएंगे स्टार्ट बहुत बढ़िया चलो रसी को ढीले चड़ दो ढीली चलो ये भी बहुत जरूरी था कि हमारा जो पार्टनर रसी से हमें सपोर्ट दे रहा है उसकी टाइमिंग बिलकुल सही होनी चाहिए रसी को लूज छोड़ने की तभी तो हम तेजी से नीचे उतर पाएंगे मेरे बाद सनी की बारी थी और वो मुझसे भी तेज चड़ा अरामसे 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 नो हरी सुनील ने जो पहला राउंड किया उसमें थोड़ा सा टाइम ले लिया लेकिन जैसी उसने नेक्स राउंड किया उसने उसको बहुत अच्छे से कवरप किया और उसने सेकेंड टास्क सिर्फ 22 सेकेंड में ही पूरा कर दिया तो उससे हमें लगा कि हाँ, अब हम जीत सकते हैं, उसके बाद सनी ने भी जारा टाइम नहीं लिया क्लाइमर 3, टू गॉंग्स, 32.66 सेकेंड, हमें टोटल चार पॉंट्स मिलें और वो भी तीन से चार मिनिट्स के अंदर, तो हां, हमने टास्क को बहुत अच्छी तरह से पूरा कर लिया शाबाश, बहुत अच्छा किया टीम रेड, अब ब्लू टीम तुमारी बारी में टीम का टीम था, सोनु तुम जीतना टाइम क्ले पाओ, क्योंकि हमने तुमें क्लाइम करते देखा है, तो बैटर होगा हमारी टीम को जीतने के लिए स्टार्ट में टाइम से इस्पीड से उपर क्लाइम कर गया था, लेकिन बिले लूज नहीं हुआ, वापस उतरना था तो बिलेव में नीचे वो रसी फस गई कहीं पे, तो तो के लिटल बिट मोर टाइम स्टार्ट सोनु एक प्रोफेशनल माउंटेनियर है, और वो उनकी टीम में था, पहले उसने थ्वड़ा सा टाइम लिया, तो हमें लगा कि हम जीत सकते हैं, लेकिन जैसी उसने दूसरा राउंड पूरा किया, वी टुक जस्ट थर्डी टू सेकंड्स साथ हमारी टीम की प्लानिंग थी कि मैक्सिमम अटेम्ट में ले पाऊं और सेकेंड वर इनकेस में टायर हो जाता हूं तो निले एक अटेम्ट लेंगे हमें यह एक्सपेक्टिट नहीं था, हमने सोचा था कि निले दुबार आजाएगा लेकिन सोनू फिर से आ गया उसके बाद हमें पता चल गया था कि कौन जीतने वाला है, हम सब टाइम भी कैलकुलेट कर रहे थे कि कौन कितना टाइम ले रहा है फोर्थ वन जो लाश्ट वन राउंड था उसमें मेरे बहुत अच्छा परफॉर्म किया और सबसे बैस टाइमिंग थी मेरी अराम से लूज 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 अराम से अराम से ब्यूटिफुल वल डन ओके मानव येस सर तुम्हारे हिसाब से कौन से टीम जीती सर ब्लू टीम जीती पका येस सर ब्लू टीम ने ये टास्क जीत लिया और अब उन्हें आखरी मिशन में बढ़त भी हासिल होगी तुम दोनों ने बहुत अच्छा किया तुम्हारी टेक्नीक और टाइमिंग बहुत अच्छी थी अब तुम लोग नीचे जाओ वहाँ आगे के ओर्डर्स मिलेंगे इस ट्रेनिंग का बस एक ही मकसद है एक आम आदमी को तयार करना की जरूरबत पढ़ने पर वो देश पर आई किसी भी मुसीबत का सामना करने की हिम्मत रखें खुद पर भरोसा करें की मैं ये कर सकता हूँ तभी वो जीत पाएंगे अली ओन वे पाइंगे